हेलो दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगी कि डैंड्रफ होने का क्या रीज़न है, क्योंकि सर्दियाँ आ गई हैं और सर्दियों में डैंड्रफ का होना एक नॉर्मल बात है, लेकिन आपको टेंशन बिल्कुल नहीं लेना है। आपको सिर्फ मेरी बताई हुई रेमेडी को अपने बालों पर अप्लाई करना है। फिर आप देखेंगे कि कुछ ही दिनों में डैंड्रफ आपके बालों से एकदम गायब हो चुका है। रूसी होने से ना सिर्फ बाल ही बल्कि चेहरे का ग्लो भी कम होने लगता है। जब सिर से डेड सेल्स ठीक तरीके से साफ नहीं हो पाते हैं तो ये डैंड्रफ का रूप ले लेते हैं। इसे आप एक प्रकार का फंगस भी कह सकते हैं, जिससे बालों में खुजली होने लगती है, बाल समय से पहले सफ़ेद होने लगते हैं, बालों का टूटना झड़ना शुरू हो जाता है। आज मैं आपको कुछ टिप्स बताऊँगी जिसके प्रयोग से आप इस प्रॉब्लम से छुटकारा पा लेंगे। चम्मच सरसों का तेल लें, उसमें एक चम्मच नींबू का रस मिला लें, फिर इसे कॉटन से या उंगलियों से अपनी बालों की जड़ों में लगा लें। लेकिन आप जब भी इस रेमेडी का यूज़ अपने बालों पर करें तो बालों को शैम्पू से ज़रूर साफ़ कर लें। मेरे कहने का मतलब ये है कि आपको साफ बालों में ही इस रेमेडी को बालों पर अप्लाई करना है। इसे लगाने के बाद अगर आपके बालों में खुजली होती है, झंझनाहट होती है तो आपको घबराना नहीं है। इसका मतलब है कि नींबू का रस और सरसों का तेल बालों पर असर कर रहे हैं, रूसी को ख़त्म कर रहे हैं। आपको 30 मिनट तक इसे अपने बालों में लगा कर रखना है, फिर आप पानी से बालों को साफ कर लीजिए। नींबू के रस का प्रयोग हफ्ते में दो बार से अधिक मत करें, क्योंकि नींबू एक एसिड होता है और बाल सूखने पर बालों में तेल ज़रूर लगा लें। इस नुस्खे के प्रयोग से बालों की रूसी जड़ से खत्म हो जाएगी। 200 ग्राम कोकोनट ऑयल लें, उसमें आपको एक कपूर के पीस का पाउडर बनाकर डालना है। फिर इस तेल को आप अपने बालों की जड़ों में लगा लीजिए और 15 मिनट तक धीरे-धीरे उंगलियों से बालों की मसाज करें। फिर कम से कम 12 घंटे के बाद आप बालों को शैम्पू से साफ कर लें। इस नुस्खे का प्रयोग आपको हफ्ते में तीन बार करना है। ये बहुत ही असरदार नुस्खा है। इससे बालों की जड़ें मजबूत होती हैं, बाल काले घने लंबे होते हैं और बालों से डैंड्रफ साफ हो जाता है। अब मैं आपको जो आखिरी टिप्स बताने वाली हूँ वो है कर्ड। दही अपने अम्लीय और कंडीशनिंग गुणों के कारण बालों के लिए बहुत अधिक लाभदायक होता है। आप खट्टा दही लें और इसे अपने बालों की जड़ों में लगा लीजिए। एक घंटे तक इसे बालों में लगाकर रखें। उसके बाद आपको शैम्पू से बाल साफ कर लेने हैं। इस नुस्खे का प्रयोग आपको हफ्ते में कम से कम दो बार ज़रूर करना है। इससे बालों में चमक आएगी और धीरे-धीरे बालों की रूसी कम होने लगेगी।